राहुल गांधी की गांधी परिवार की और कंग्रेस पार्टी की राधीनीती ऐसी अधुद हो गई है कि सत्ता पाने के लालज में कुछ भी कहीं भी कैसे भी बोलते हैं महले चुनाओं में बोल रहे थे कि मशीन ऐसी बनाएंगे ये एक छोड से आलू डालो गे तो दूसरी छोड से सोना निकलेगा इस चुनाओं में राहुल गांधी बोल रहे हैं खटाखट खटापट टकाटट गरीवी खटादेगे हम कहें लल्ला पंदरा साथ तुम अमेथी में रहे है सांसाथ तब काई अम इथी में खटाखट पठापट टकाटक करीभी नहीं अटाए हो अल देखिए टीवी पर आगुल गांधी कहें है खटाखट पठापट जो लड़के-लड़की फेस्बुकिया है उनको भी पैशा जेगे उसे कोई पूछ ले कि थोरी कहां है और गाउं थोरा कहां है भादर कहां है भेटुआ कहां है सिंगपूर कहां है संग्रामपूर कहां है दिलोई में इन होना कहां है पन होना कहां है तो ना चीन पाई फिर अगर एक चिठ्थी के उपपर आप लिख दो हिंदी में रवींत्री सुन ली पढ़ ले शेर बहादुजी तो धन्य हो जाए फिर उसी चिठ्थी के नीचे लिख दो मैंकेश्व शरंटेंग अपने दिलोई विधायक उनका नाम हिंदी में लिख देओ तो हिंदी पढ़ भी नहीं पाएंगे और ये वो व्यक्ति हैं जिनको मात्रभूमी और मात्रभाशा दोनों से बह रहे आप सब लोग टीवी देखा थे का समचार देखते हैं टीवी पर सोड़ सोड़ा समचार में देखी होंगी कि राहूल जी जब दक्षण भारत किनाव लड़ने गए तब वहां पर आरोप मनें कि दक्षण भारत पर हम लोग हिंदी थोपते हैं अब ये बतलाईए हैं हम सब हिंदी भाशे हैं हमने कभी अपनी भाशा किसी पर थोपी हैं क्या कि अद्गुद हो गई है कि सत्ता पाने के लालज में कुछ भी कहीं भी कैसे भी बोलते हैं पहले चुनाव में बोल रहे थे कि मशीन ऐसी बनाएंगे एक छोड से आलू डालोगे तो दूसरी छोड से सोना निकलेगा तो देखें को मशीन कभी फिर इस चुनाव में राहुल गांधी बोल रहे हैं खटा-खट, फटा-पट, टका-टक, गरीबी खटा दे अब हम कहें लल्ला 15 साल तो तुम अमेठी में रहे है सांसत तब कहें अमेठी में खटा-खट, पटा-पट, टका-टक, गरीबी नहीं अटाए हो अब घोशना पट तो थीक, कल देखें टी-वी पर राहुल गांधी कहें है खटा-खट, फटा-पट, जो लड़के-लड़की फेस्बुकिया हैं उनको भी पईशा देगे कल कहेंगे साथ लेने का पईशा देगे, पस्तों कहेंगे चलने का पईशा देगे कि मतलब इंसान को इतनी भी परक नहीं कि इस देश के लोगतंत्र में जनता जागरत मंचे अपना वोट देती है, ठकोस्तों में नहीं आती है, जो नागरिक देश का विकास चाहते हैं, वो कमल का बटन ही दबाते हैं झाहते हैं झाहते हैं झाहते हैं झाल झाल